Hello everyone, welcome back to Asbiology. और आज के वीडियो में अपन डिस्कस करेंगे एक और इम्पोर्टेंट अपडेट के बारे में, जो कि आपने थंबनेल देख के समझ गए होंगे कि AIIMS के अंदर जो MBBS करने का तरीका है वो 50 साल पुराना है, उसको बदला जाएगा अब और उसका पैटर्न जो है चेंज होगा। तो क्या है ये पूरी डिटेल आपको डिस्कस करूंगा मैं, वीडियो को एंड तक जरूर देखना, आपको हर चीज़ समझ आएगी। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, सबसे पहले वीडियो को लाइक भी कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट के पास शेयर भी कर देना। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। जैसे कि आप ऊपर आर्टिकल पढ़ रहे हो कि AIIMS दिल्ली में बदलेगा 50 साल पुराना MBBS की पढ़ाई का पैटर्न। तो ये क्या पैटर्न है क्या नहीं है, जैसे कि आप सभी लोग देख रहे हो कि यहाँ पर जब भी MBBS की स्टडीज़ होती है तो सभी स्टूडेंट्स को करते करवाते यही हैं कि ज़्यादा थ्योरी का पार्ट होता है, क्योंकि एग्ज़ाम जो होता है first year, second year, third year और इनका, तो उसमें वही थ्योरी का पार्ट ज़्यादा आता है, प्रैक्टिकल का सिर्फ 15% होता है, बाकी 85% जो है थ्योरी का पार्ट होता है। तो ज़्यादा फोकस थ्योरी के ऊपर होता है, प्रैक्टिकल के ऊपर कम फोकस होता है। तो जब डॉक्टर बन के निकलते हैं स्टूडेंट्स तो उनका फोकस सिर्फ थ्योरी के बेसिस पर तो किसी पेशेंट को हैंडल नहीं कर सकते। मेन काम तो उनका है पेशेंट को हैंडल करना, पेशेंट की केयर करना, किस तरीके से पेशेंट को ठीक करना है, तो वो चीज़ें तो सिर्फ प्रैक्टिस से ही आएगी। तो प्रैक्टिस होगी जब प्रैक्टिकल ज़्यादा होंगे तब, क्योंकि खुद अपन हाथ से जो काम करते हैं तो उसमें ज़्यादा परफेक्शन होती है, ना कि बुक्स पढ़ के पढ़ के। तो जो भी MBBS कर रहे हैं उनको ऑलरेडी पता है कि कितना अलग चीज़ें आती है। अगर वो प्रैक्टि-, प्रैक्टिस कर रहे हैं तो उस टाइम पे वो बुक्स में जो पढ़ा हुआ ज्ञान है वो तो काम आता है, लेकिन उससे चीज़ें कितनी डिफरेंट होती है वो समझ में उन्हीं को आता है जो प्रैक्टिस करते हैं। कहने का मतलब यही है कि अगर थ्योरी के बेसिस पर बात करें तो थ्योरी पढ़ के उतना परफेक्शन नहीं लाया जा सकता जितना कि प्रैक्टिकल करके लाया जा सकता है। तो AIIMS आप सभी को पता है कितना रेपुटेटेड कॉलेज है, इंडिया का तो टॉप फर्स्ट नंबर का कॉलेज है रैंकिंग का। तो इसके अंदर अगर ये चीज़ नहीं होगी तो फिर कहाँ होगी। तो इन्होंने 50 साल बाद आज फिर इन्होंने चेंज कर दिया है कि इसमें अब तरीका चेंज होगा MBBS करने का। वो चेंज क्या होगा कि आप थ्योरी के ऊपर फोकस कम करके प्रैक्टिकल के ऊपर ज़्यादा फोकस किया जाएगा, जिससे कि ऑलरेडी AIIMS दिल्ली के जो डॉक्टर्स होते हैं वो ऑलरेडी परफेक्ट होते हैं, ऑलरेडी प्रोफेशनल होते हैं अच्छे तरीके से, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने ये स्टेप लिया है। तो इसमें अब और ज़्यादा परफेक्शंस उनके अंदर आएगी, जिससे कि यहाँ पर जो MBBS करने का जो स्टैंडर्ड है वो और हाई हो जाएगा और AIIMS दिल्ली की अलग और पहचान बन जाएगी out the, out of the world, out of the country भी। तो आप सभी लोगों को पता है कि AIIMS दिल्ली ने अगर ये चीज़ स्टार्ट की है तो बाकी कॉलेजेस भी ज़रूर इसके ऊपर अप्लाई करेंगे। और अप्लाई करते करते एक टाइम ऐसा आएगा कि जब हर जगह पे हर कॉलेज के अंदर MBBS को ज़्यादा थ्योरी के बेसिस पर ना रख के प्रैक्टिकल के बेसिस पर इसको किया जाएगा।
तो ये बहुत अच्छा मूव था। आप अपना कमेंट करके ज़रूर बताएं कि क्या ये स्टेप सही था या फिर पहले जो कर रहे थे, क्योंकि पहले के एग्ज़ाम को मैंने आपको बताया कि जो भी एग्ज़ाम होता था तो वो थ्योरी बेसिस पे होता था। तो बुक्स पढ़ते थे, क्लास में बुक्स पढ़ाते थे, बुक्स से ही फिर स्टूडेंट उनको पढ़ते थे, याद करते थे चीज़ों को और फिर एग्ज़ाम दे के एग्ज़ाम क्लियर करके अपना जो ईयर है वो कंप्लीट होता था। लेकिन अब प्रैक्टिकल बेसिस पे ज़्यादा होगा, प्रैक्टिकल पे ज़्यादा फोकस होगा, तो स्टूडेंट्स जो भी MBBS डॉक्टर वहाँ से निकलेंगे तो वो ज़्यादा मैच्योर रहेंगे, हर चीज़ को अच्छे से हैंडल कर पाएंगे। तो ये चीज़ थी यहाँ पर, इसका बदलाव का कारण यही है। और आप कमेंट करके भी ज़रूर बताएं कि क्या ये बदलाव सही है या फिर नहीं। तो I hope कि आपको ये चीज़ समझ आ गई होगी कि 50 साल पुराना जो पैटर्न है वो किस तरीके से चेंज हुआ। तो मिलते हैं किसी ऐसे ही अपडेट के साथ, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना। जय हिंद।